हाई गाईज, वेलकम टू आवर चैनल कोजी हैल्थ, आज का टॉपिक है जीरो कैलरी फूड यानि नेगटिव कैलरी फूड जो लोग अपना वेट को मैनेज करना चाते हो, उन लोगों के लिए ये बहुत इंट्रेस्टिंग टॉपिक है, तो वट इस जीरो कैलरी फूड हम कैलरी रहती है, उस कैलरी से हमें एनर्जी मिलती है, फूरा दिन भर काम करने के लिए, अगर हमारे बॉड़ी को जादा कैलरी बान करनी पड़ती है, जो कैलरी हम गेन कर रहे हैं इन फूड से, तो उसको जीरो कैलरी फूड बोलते हैं, हमारे बॉड़ी वेट को हम असानी स से मेंटेन रख सकते हैं यह खाने को खाकर और यह extremely low है calorie में but high in nutrition इसमें बहुत सरे vitamins है nutrients है micronutrients भी रहते हैं इसमें ज्यादा तर water content में full है fiber भी रहता है काफी मत्रा में इसलिए जल्दी book नहीं लगती चलिए पहले हम देख लेते हैं किन-किन food को zero calorie कहते हैं सबसे पहले मैं apple की बात करूँगी यह calories में है 52 gram loaded with antioxidants and fiber boosts metabolism and यह weight loss करने में भी काफी मदद करते हैं तो apples खाना बहुत ही अच्छा है शेयत के लिए next is carrot यह calories में बहुत low है cholesterol में भी यह low है यह हमारे eyesight के लिए बहुत helpful है इसके अंदर vitamin A, C and K रहते हैं और यह potassium magnesium baby rich है daily diet में जरूर सामिल करें beetroot बहुत फाइदे मन्द vegetable है 100 gram में only 37 calorie है यह एक iron rich food है इसमे potassium magnesium और folate मिलते हैं यह cancer में भी बहुत मददगर vegetable है watermelon is hydrating and cooling food यह calorie में बहुत low है only 30 calorie है 100 gram में almost 90% सिफ water रहता है इसलिए यह catalyst के लिए भी बहुत helpful है इसमें vitamins mineral भी कपी मत्रे में है और एक zero calorie food है cabbage यानि पत्ता गोबी यह भी calorie में बहुत low है 100 gram serving में only 21 calorie है इससे खाकर आप अपनी weight को असानी से manage कर सकते हो इसके अलावा यह vitamin C में भी rich है antioxidants में भी rich है next is eggplant यानि बैंगन यह भी calorie में इतना कम है इसको zero calorie food कहते हैं only 100 gram में 20 calorie मिलती है polyphenols नाम का एक antioxidants है इसमें यह blood pressure को control में रखता है blood को purify करता है और vitamin C में भी rich है next is tomatoes यह extremely low in calories only 17 gram per 100 gram serving में इसको आप किसी भी form में खा सकते हो यह antioxidants में vitamin C में रिच है इसका soup बनाके salad बनाके vegetables में डालके इसको खाएंगे तो अच्छा है celery calories में बहुत low है vitamin A, C and folic acid में रिच है water content बहुत जादा है fiber में यह high है इसको खाकर आप असानी से अपना weight manage कर सकते हो और full भी रहता है cucumber यानि खीरा या और एक zero calorie food है बहुत सारे फायदे है यह cooling food है body को भी hydrated रखते है 100 gram में only 10 calorie रहती है weightless के लिए इसको जरूर खाएं daily basis में हर रोज सामिल करें इसको salad family का और एक member जो zero calorie food भी है वो है lettuce यह calorie में extremely low है only six calorie है per hundred gram servings में यह भी antioxidants, vitamins and काफी सरे मिंडेल्स में full है और एक zero calorie food है strawberry हम सब का favorite है यह भी calorie में बहुत low है 100 gram में only 33 calories हमारे system को भी यह detoxify करता है इसमें भी बहुत सारे minerals, vitamins, antioxidants पाए जाते है herbs and physis भी calories में बहुत कम होते है एक teaspoon में only 5 calories रहती है इसको भी moderation में consume करना चाहिए इसमें भी antioxidants and minerals रहते हैं next is green tea and herbal tea green tea शेहत के लिए बहुत अच्छा है fat burn करता है और calorie में भी green tea में 1 cup में 1.8 calorie रहती है और herbal tea में 1 calorie रहती है यह भी antioxidants में loaded है अगर आप खुद को slim रखना चाहते हो तो please zero calorie food को किसी ना किसी form में आप daily diet में सामिल कीजिए इसके अलाबा भी आपको exercise, walking, daily basis में करना ही परेगा नहीं तो calorie नहीं बार्ण होगी मैं ऐसे ही informative video लाते रहूंगी अपको अगर अच्छा लगी तो please video को like और share कीजिए चैनल को subscribe जरूर कीजिए